नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से फ्रिज का वायरिंग करेंगे, वो भी बिल्कुल आसान भाषा में, यानी कि आप इस वीडियो को देखने के बाद फ्रिज का वायरिंग करना सीख जाओगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हमारा जो फ्रिज होता है उसका मेन कंपोनेंट उसका Compressor होता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक Compressor है। तो दोस्तों ये जो हमारा Compressor होता है, इस Compressor में तीन टर्मिनल होते हैं, एक कॉमन टर्मिनल, एक स्टार्टिंग टर्मिनल और एक रनिंग टर्मिनल। अब ये जो हमारा Compressor है इसके अंदर में दो वाइंडिंग किया जाता है, एक तो कॉमन टर्मिनल से लाके स्टार्टिंग में कनेक्ट कर दिया जाता है, दूसरा कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट करके रनिंग पे कनेक्ट कर दिया जाता है। एक होता है हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग और दूसरा होता है रनिंग वाइंडिंग। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारा Compressor होता है इसको स्टार्ट करने के लिए एक Relay की जरूरत पड़ता है, यानी कि इस Compressor को स्टार्ट करने के लिए स्टार्टिंग में स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग को शॉर्ट करना पड़ता है, इसीलिए एक Relay का उपयोग किया जाता है। ये जो हमारा Relay है ये क्या करता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग को शॉर्ट कर देता है। उसके बाद जैसे ही हमारा Compressor स्टार्ट हो जाता है तो स्टार्टिंग वाइंडिंग को ओपन कर देगा, यानी कि स्टार्टिंग वाइंडिंग में पावर सप्लाई जाना बंद हो जाएगा और जो हमारा Compressor होता है वो केवल रनिंग वाइंडिंग पे वर्क करेगा। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद में हमारा जो Compressor होता है इसके प्रोटेक्शन के लिए एक डिवाइस यूज किया जाता है जिसको हम बोलते हैं Olp, यानी कि ओवरलोड प्रोटेक्टर। ये जो हमारा ओवरलोड प्रोटेक्टर होता है ये क्या करता है कि पावर सप्लाई ब्रेक करेगा। कब ब्रेक करेगा? जब हमारा Compressor गर्म हो जाए। यदि हमारा Compressor गर्म हो जाता है तो उस कंडीशन में ये Olp operate हो जाता है, यानी कि पावर सप्लाई को आगे फ्लो नहीं होने देगा। और जैसे ही Compressor दोबारा ठंडा हो जाएगा तो दोबारा पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देगा। ठीक है, उसके बाद आपने फ्रिज में ये भी देखे होंगे कि हम फ्रिज के टेम्परेचर को सेट करते हैं, यानी कि एक रोटरी स्विच होता है उसको घुमा के हम टेम्परेचर सेट करते हैं कि हमें फ्रिज के अंदर कितना टेम्परेचर को रखना है। ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पे Thermostat का उपयोग किया जाता है। दोस्तों ये जो हमारा Thermostat है इसका काम यह है कि यदि फ्रिज के अंदर टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है, यानी कि आप जितना टेम्परेचर फ्रिज के अंदर रखना चाहते हैं उतना मेंटेन हो गया, तो उस समय क्या करेगा ये Thermostat पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि इस Thermostat से आगे पावर सप्लाई फ्लो नहीं हो पाएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे टेम्परेचर सेट करने के लिए यहाँ पे एक नॉब दिया गया होता है जिसको हम रोटेट करके टेम्परेचर को सेट करते हैं। उसके बाद जैसे ही हम फ्रिज के दरवाजे को खोलते हैं तो हम देखते हैं कि एक लाइट ग्लो हो जाती है, यानी कि उसके अंदर एक Bulb लगा हुआ होता है। अब ये जो हमारा Bulb है ये हमेशा ग्लो नहीं करता, ये तब ग्लो करेगा जब हम गेट को ओपन करते हैं, यानी कि एक स्विच लगा होता है। तो यहाँ पे जो स्विच लगा होता है उसको हम बोलते हैं Door switch, यानी कि जैसे ही हम गेट को खोलेंगे तो ये जो Door switch होता है वो ऑपरेट हो जाएगा और ऑपरेट होने के बाद पावर सप्लाई को आगे फ्लो कराएगा और जो हमारा Bulb है वो ग्लो हो जाएगी। अब ये जितने भी कंपोनेंट है ये हमारे फ्रिज में होते हैं। इसके अलावा एक और प्लग टॉप होता है जिसके द्वारा हम इन सभी इक्विपमेंट को पावर सप्लाई देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारे सभी कंपोनेंट आ चुके हैं। अब हम इसका वायरिंग करना सीख लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो हमारा जो Bulb है इसका कनेक्शन कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा Bulb है वो तभी ग्लो होना चाहिए जब हमारा डोर ओपन होता है। तो हमें क्या करना होता है कि जो हमारा फेज सप्लाई है उसको हम प्लग टॉप से लेके जाएंगे और जो हमारा Door switch है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। दोस्तों याद रखिएगा जो हमारा प्लग टॉप होता है उसका दाहिना पिन फेज सप्लाई के लिए होता है, तो हम यहीं से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और Door switch को पावर सप्लाई दे देते हैं। अब ये जो हमारा Door switch है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा लैंप है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। अब इस लैंप को ग्लो कराने के लिए न्यूट्रल पावर सप्लाई भी चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Bulb होता है इसको हम न्यूट्रल पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा Bulb है उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल पावर सप्लाई मिल गया, ठीक है। तो दोस्तों एक बार देख लीजिए कि ये जो हमारा लैंप है वो किस प्रकार से वर्क करेगा। देखिए जब हम इस प्लग टॉप को पावर सप्लाई में कनेक्ट कर देते हैं और स्विच को चालू कर देते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस Door switch तक पहुंच जाती है। अब यदि आपके फ्रिज का गेट क्लोज है उस कंडीशन में क्या होता है, ये जो प्लंजर है वो दबा हुआ होता है यानी कि ऑपरेट रहता है। उस कंडीशन में क्या होता है कि इस कॉन्टैक्ट से पावर सप्लाई इस कॉन्टैक्ट तक नहीं पहुंच पाता, यानी कि ओपन हो जाती है। अब जैसे ही आप गेट को ओपन करते हो यानी कि गेट को खोलते हो फ्रिज के, तो क्या होता है कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ तक पहुंच जाती है। उसके बाद यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए सीधे Bulb तक पहुंच जाएगी और इधर से न्यूट्रल पावर सप्लाई इसको मिल ही रहा है, यानी कि इस Bulb को फेज सप्लाई और न्यूट्रल पावर सप्लाई मिल जाएगा, जिससे कि हमारा जो Bulb है वो ऑन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा Compressor है इसको हमें फेज सप्लाई और न्यूट्रल पावर सप्लाई देना पड़ता है ऑपरेट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो Compressor यूज कर रहे हैं वो सिंगल फेज का Compressor है, ठीक है। तो यहाँ पे जो Compressor है उसके टर्मिनल का पहचान किस प्रकार से करेंगे और किस प्रकार से हम इसका कनेक्शन करेंगे उसके बारे में एक बार समझ लीजिए, उसके बाद इसका कनेक्शन करना सीख लेंगे। दोस्तों जो हमारा Compressor होता है, Compressor के अंदर में दो वाइंडिंग किया जाता है, एक तो रनिंग वाइंडिंग, दूसरा स्टार्टिंग वाइंडिंग। अब जो हमारा वाइंडिंग है इन दोनों के एक एक सिरे को हम क्या करते हैं कि हमारा जो कॉमन टर्मिनल है उस पर कनेक्ट कर देते हैं और दूसरे दो सिरे को रनिंग पे और एक स्टार्टिंग टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे आपको मालूम करना है कि कौन सा टर्मिनल हमारा किस लिए, यानी कि कॉमन कौन सा है, स्टार्टिंग कौन सा है, रनिंग कौन सा है, तो उसके लिए आपको मल्टीमीटर का उपयोग करना पड़ेगा। अब जो आपका मल्टीमीटर है उसको रेजिस्टेंस पोजीशन पे सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, हर एक टर्मिनल पे रेजिस्टेंस को मेजर करना है और उसको नोट डाउन कर लेना है। और जब आप रेजिस्टेंस को मेजर कर लोगे यानी कि तीनों टर्मिनल पे रेजिस्टेंस को मेजर कर लोगे तो उसके बाद आप देखोगे कि आपका जो एक रेजिस्टेंस है वो कम आया और दूसरा रेजिस्टेंस उससे थोड़ा ज़्यादा आया और तीसरा रेजिस्टेंस उन दोनों के टोटल में आया, ठीक है। यानी कि जो हमारा रनिंग वाइंडिंग होता है उसमें वाइंडिंग थोड़ा कम किया जाता है, यानी कि जो हमारा रनिंग वाइंडिंग होगा उसका रेजिस्टेंस सबसे कम आएगा, जिसका रेजिस्टेंस सबसे कम आया वो हमारा रनिंग वाइंडिंग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग होता है उसका रेजिस्टेंस रनिंग वाइंडिंग से थोड़ा सा ज़्यादा आएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा रनिंग वाइंडिंग है इसका दो ओम रेजिस्टेंस आया है। दोस्तों यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के लिए दो ओम दिखाया गया है, लेकिन एक्चुअल में आपको तेरह चौदह पंद्रह ओम के लगभग में आ जाएगा, डिपेंड करता है कि आपका Compressor कौन सा है, ठीक है।
तो यहाँ पे मान लेते हैं कि जो हमारा रनिंग वाइंडिंग है उसका रेजिस्टेंस दो ओम आ रहा है और जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है उसका रेजिस्टेंस तीन ओम आ रहा है। अब जब आप इन दोनों टर्मिनल पे मेजर करोगे रेजिस्टेंस को, यहाँ पे और यहाँ पे, तो आपको इन दोनों का टोटल मिलेगा, यानी कि पाँच ओम रेजिस्टेंस मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस प्रकार से आप मल्टीमीटर का उपयोग करके टर्मिनल को पता कर सकते हो। अब यदि दोस्तों आपके पास में मल्टीमीटर नहीं है तो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, टर्मिनल को देख के पता कर सकते हो कि कौन सा टर्मिनल आपका कॉमन है, कौन सा स्टार्टिंग, कौन सा रनिंग। तो दोस्तों देखिए, जो हमारा कॉमन टर्मिनल होता है वो अलग ही होता है, यानी कि वो एक लाइन में नहीं होगा, वो बीच सेंटर में कहीं भी होगा। ठीक है, यदि वो सेंटर में है तो वो हमारा कॉमन टर्मिनल हो जाएगा। सी से सेंटर होता है, यानी कि वो हमारा हो जाएगा कॉमन टर्मिनल। ठीक है, अब जो हमारा रनिंग टर्मिनल है यानी कि राइट हैंड साइड में होगा, ठीक है, ये हमारा राइट हैंड साइड है तो ये हो गया हमारा रनिंग टर्मिनल। अब जो एक दूसरा टर्मिनल बच जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, वो हमारा स्टार्टिंग टर्मिनल हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा यदि दोस्तों आपका यदि कॉमन टर्मिनल नीचे में है तो आपको क्या करना है, इस साइड से देखना है, ऊपर से देखना है। ठीक है, आप जब यहाँ पे बैठ के इसको देखोगे तो ये जो हमारा कॉमन टर्मिनल है ये ऊपर में हो जाएगा, यानी कि सेंटर में हो जाएगा, ये हमारा कॉमन टर्मिनल हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से यदि आप देखोगे तो आपका राइट हैंड साइड ये वाली हो जाएगा, तो ये हमारा रनिंग हो जाएगा और ये हमारा स्टार्टिंग हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम टर्मिनल को देख के ये पता कर सकते हैं कि कौन सा कॉमन टर्मिनल है, कौन सा स्टार्टिंग और कौन सा रनिंग टर्मिनल। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये जो हमारा Compressor है इसको हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई देना है। न्यूट्रल पावर सप्लाई हम इस कॉमन टर्मिनल पे देते हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा कॉमन टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई को देना होता है, लेकिन यहाँ पे हम न्यूट्रल पावर सप्लाई डायरेक्ट नहीं देते हैं, इसके बीच में हम Olp को यूज कर लेते हैं, यानी कि जो हमारा प्रोटेक्शन है Compressor के लिए उसको यूज कर लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Olp है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे जो Olp का दूसरा टर्मिनल है इसको ले जाके हम कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे कनेक्टर है, इसको हम डायरेक्टली यहाँ पे कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक वायर को कनेक्ट करके ले जाता हूँ और कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा Compressor है इस Compressor को हमें फेज सप्लाई देना है। तो फेज सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो प्लग टॉप है इसके आउटपुट टर्मिनल से हम क्या करते हैं, एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Thermostat है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर कनेक्शन मैंने आपको बीच में से करके दिखाया हूँ, लेकिन हम क्या करते हैं, यहाँ से एक बार को लूप करके इस Thermostat को पावर सप्लाई दे देते हैं। ठीक है, अब ये जो हमारा Thermostat है इसके आउटपुट टर्मिनल से जो पावर सप्लाई जाएगी वो इस Relay में चली जाएगी, लेकिन इस Relay में तीन टर्मिनल है, तो यहाँ पे हम कनेक्शन कहाँ पे करें। तो दोस्तों देखिए, ये जो हमारा Relay होता है इसमें टर्मिनल का नाम लिखा होता है, जैसे कि एक पे लिखा होगा कॉमन टर्मिनल, एक पे स्टार्टिंग और एक पे रनिंग। ठीक है, तो जो हमारा Relay है उसका जो डम्मी टर्मिनल है उसमें हम पावर सप्लाई Thermostat के द्वारा देते हैं। तो यहाँ से एक बार कनेक्ट करके हम Thermostat के डम्मी टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब मान लेते हैं कि ये जो टर्मिनल है ये हमारा स्टार्टिंग के लिए, तो हम क्या करेंगे, यहीं से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और स्टार्टिंग वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे।
उसके बाद ये जो हमारा रनिंग वाली टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और रनिंग वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा प्लग टॉप है, इस प्लग टॉप में एक मोटा वाला पिन है। इस पिन से हम क्या करते हैं, एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और इसको ले जाके हमारा जो Compressor है इसके बॉडी के साथ कनेक्ट कर देंगे, जिससे बेनिफिट ये होता है कि यदि हमारे Compressor के बॉडी में किसी प्रकार का पावर सप्लाई आ जाता है तो उस कंडीशन में इस वायर से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए सीधे ग्राउंड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारा जो फ्रिज होता है उसका वायरिंग करते हैं। तो चलिए दोस्तों एक बार समझ लीजिए कि जो हमारा फ्रिज होता है वो किस प्रकार से वर्क करेगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा लैंप का सर्किट था इसको मैंने आपको ऑलरेडी explain कर दिया हूँ, तो इसको हम यहाँ पे स्किप कर देते हैं। अब देखिए ये जो हमारा प्लग टॉप है, यदि मैं इसको सॉकेट के साथ कनेक्ट करता हूँ और स्विच को ऑन कर देता हूँ तो सबसे पहले जो पावर सप्लाई होगा वो यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे Thermostat तक पहुंच जाएगी। अब यदि हमारे फ्रिज के अंदर में टेम्परेचर ज़्यादा है, यानी कि जितना टेम्परेचर हम Thermostat में सेट करके रखेंगे उससे यदि टेम्परेचर ज़्यादा है तो उस कंडीशन में क्या करेगा हमारा जो Thermostat है ये क्या करेगा, पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ तक पहुँच जाएगी। अब यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए सीधे Relay में पहुंच जाती है। अब ये जो हमारा Relay होता है वो स्टार्टिंग में दोनों टर्मिनल यानी कि स्टार्टिंग टर्मिनल और रनिंग टर्मिनल दोनों पे पावर सप्लाई देगा। अब यदि इन दोनों टर्मिनल पे पावर सप्लाई मिलता है तो यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए स्टार्टिंग में और रनिंग वाइंडिंग के टर्मिनल पे पहुंच जाएगी, यानी कि Compressor के स्टार्टिंग और रनिंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई पहुंच जाती है, जिससे कि हमारा जो Compressor है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे ही हमारा Compressor स्टार्ट होता है तो ये जो हमारा Relay होता है इसके अंदर एक प्लंजर होता है, वो क्या करता है कि ये जो हमारा स्टार्टिंग टर्मिनल है इससे पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि Compressor के स्टार्ट होने के बाद पावर सप्लाई केवल रनिंग वाले टर्मिनल पे मिलेगा, यानी कि यहाँ से का पावर सप्लाई केवल यहाँ पे फ्लो होगा, यहाँ पे फ्लो नहीं हो पाएगा। तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो हमारा Compressor है वो केवल रनिंग वाइंडिंग के द्वारा वर्क करेगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए जो हमारा Compressor है वो स्टार्ट हो गया। अब ये क्या करेगा, कूलिंग करेगा। अब जैसे जैसे कूलिंग कम होती जाएगी, यानी कि हमारा जो फ्रिज है उसका कूलिंग कम होती जाएगी, तो ये जो हमारा Thermostat है यदि इसमें जितना हम टेम्परेचर सेट करके रखें इतना टेम्परेचर पहुंचने के बाद ये जो हमारा Thermostat है ये क्या करता है, पावर सप्लाई को ब्रेक कर देता है, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ पे पहुंच नहीं पाएगा। तो जिससे क्या होगा, ये जो हमारा Compressor है इसको फेज सप्लाई नहीं मिल पाएगी। अब ये जो हमारा Compressor है यदि इसको फेज सप्लाई नहीं मिलता तो ये बंद हो जाती है। ठीक है दोस्तों, अब जब हमारा फ्रिज के टेम्परेचर दोबारा बढ़ जाता है, यानी कि जितना हम टेम्परेचर सेट किए उससे ज़्यादा हो जाएगा, तो दोबारा ये एनसी कॉन्टैक्ट बन जाएगी, जिससे क्या होगा हमारा जो Compressor है वो दोबारा स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा Compressor है यदि ये चलते चलते गर्म हो जाता है तो उस कंडीशन में ये जो Olp ये ऑपरेट हो जाएगा, और ये जो Olp ये क्या करता है, न्यूट्रल पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा। अब जैसे ही न्यूट्रल पावर सप्लाई ब्रेक होता है तो हमारे जो Compressor है इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई नहीं मिल पाएगा, जिससे कि Compressor बंद हो जाती है। अब जैसे ही Compressor दोबारा ठंडा हो जाता है तो उस कंडीशन में ये Olp नॉर्मल हो जाता है, यानी कि न्यूट्रल पावर सप्लाई को आउटपुट में जनरेट करने लगता है, तो हमारा जो Compressor है ये दोबारा ऑन हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं यहाँ पे उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से हम फ्रिज का वायरिंग करते हैं और जो हमारा फ्रिज होता है किस प्रकार से वर्क करता है।
दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट भी कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।